देश दुनिया के इतिहास में 28 फरवरी का दिन कई घटनाओं का गवाह बना। आज के दिन भारत के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के निधन समेत कई बड़ी घटनाएं घटी। हम आपको अपने चैनल के माध्यम से इन घटनाओं की अहमियत से रूबरू करवाएंगे। मेवाड़ के शासक और महाराणा प्रताप के पिता राणा उदय सिंह का निधन आज ही के दिन 1572 में हुआ था। 1580 में आज ही के दिन गोवा से पहला ईसाई मिशनरी अकबर के दरबार फतेहपुर सीकरी आया था। भारत के पहले आर्मी कमांडर इन चीफ के एल करियप्पा का जन्म आज ही के दिन 1899 में हुआ था। हिंदी के प्रसिद्ध कवि, लेखक और संपादक पंडित नरेंद्र शर्मा का जन्म आज ही के दिन 1913 में हुआ था। 1928 में आज ही के दिन भारतीय वैज्ञानिक सीवी रमन को रमन प्रभाव के आविष्कार के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इसी दिन को हर साल राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। भारतीय शास्त्रीय संगीत के विश्वविख्यात गायक पंडित जसराज का जन्म आज ही के दिन 1930 में हुआ था। जवाहरलाल नेहरू की पत्नी कमला नेहरू का निधन आज ही के दिन 1936 में स्विट्जरलैंड में हुआ था। भारतीय हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध संगीतकार और गायक रविंद्र जैन का जन्म आज ही के दिन 1944 में हुआ था। भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के प्रमुख नेता और भारत के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद का निधन आज ही के दिन उन्नीस में हुआ था। आज ही के दिन उन्नीस सौ इक्यानवे में इराकी सुरक्षा बलों के सरेंडर के साथ दुनिया बदलने वाला खाड़ी युद्ध समाप्त हो गया था। उन्नीस सौ इक्यानवे में आज ही के दिन अमेरिका और गठबंधन सेना ने इराक में युद्ध विराम की घोषणा की थी। आज ही के दिन उन्नीस सौ बानवे में भारत और ब्रिटेन के बीच आतंकवाद के विरुद्ध सहयोग के समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे। उन्नीस सौ पचानवे में आज ही के दिन अमेरिका के कोलोराडो में डेनवर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की शुरुआत हुई थी। आज ही के दिन उन्नीस सौ छियानवे में क्लिंटन प्रशासन ने पाकिस्तान को करोड़ों डॉलर के हथियार आपूर्ति नहीं करने का फैसला किया था। उन्नीस सौ निन्यानवे में आज ही के दिन ब्रिटेन के एंडी एल्सन और कोलिन प्रेस्कोट ने 233 घंटे 55 मिनट तक गुब्बारे की मदद से आकाश में रहने का विश्व रिकॉर्ड बनाया था। आज ही के दिन 2003 में नामीबिया के राष्ट्रपति सैम नुजोमा भारत की चार दिवसीय राजकीय यात्रा पर नई दिल्ली पहुंचे थे। 2005 में आज ही के दिन पुर्तगाल के सुप्रीम कोर्ट ने मुंबई बम विस्फोट के अभियुक्त अबू सलेम के प्रत्यर्पण की इजाज़त दी थी। आज ही के दिन 2008 में नेपाल में सरकार और संयुक्त मधेसी लोकतांत्रिक मोर्चे के बीच शांति समझौते पर हस्ताक्षर हुआ था। 2011 में आज ही के दिन टॉम हुपर की फिल्म द किंग्स स्पीच को ऑस्कर समारोह में सर्वश्रेष्ठ चलचित्र का पुरस्कार दिया गया था। कांची कामकोटि पीठ के प्रमुख श्री श्री जयेंद्र सरस्वती शंकराचार्य का निधन आज ही के दिन 2018 में हुआ था। आज के इतिहास में बस इतना ही। कल का इतिहास लेकर पुनः हाजिर होंगे। नमस्कार।